तो hey guys welcome back on my YouTube channel. तो कैसे हैं आप सब? जय श्री राम। तो चलो गाइस शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो हे गाइस बैकग्राउंड से तो समझ में आ रहा होगा कि कुछ बन रहा है। तो गाइस फाइनली हमारा आर्ट स्टूडियो बन रहा है और मतलब आधा काम कंप्लीट हो गया है, लेंटर भी डल गया है एंड अंदर क्या है इंटीरियर और आ, सामने का पूरा छपाई वगैरह बचा है। और गाइस आप लोगों का और मेरे मम्मी पापा का, भाई का, पूरे फैमिली का और आप लोगों का बहुत सारा सपोर्ट मिला और साथ में बालाजी की कृपा से आ, ये मतलब वर्क कंप्लीट होने जा रहा है। एंड आज गाइस जो भी मतलब जितना भी मतलब जो भी है, जो भी हो पाया है आ, सब बालाजी की कृपा से और आप लोगों के सपोर्ट से, फैमिली के सपोर्ट से। तो गाइस चलो चलते हैं जल्दी से अंदर और दिखाते हैं कि आ, कितना बड़ा मतलब कितना बड़ा आर्ट स्टूडियो है। तो गाइस चलते हैं। तो गाइस ये है एंड गाइस चलो अब अंदर चलते हैं और देखते हैं कि आ, दिखाते हैं कि आप लोगों को कैसा बना है। और अभी पूरे सामान वगैरह पूरे फैले हुए हैं। तो गाइस अब चलते हैं अंदर। तो गाइस ये है हमारा आर्ट स्टूडियो। तो गाइस जो पहले वाला आर्ट स्टूडियो था मतलब वो छोटा सा एक रूम ही था एंड वहाँ पर भगवान का भी भगवान का रूम था और वहाँ पर मतलब उतने सारे आर्ट वर्क्स मतलब जितने भी आर्ट वर्क्स अभी तक बने हैं वहीं पर बने हैं। पर एक मतलब बहुत रूम छोटा रूम छोटा था। तो गाइस बहुत छोटा रूम था, मतलब एक आर्ट बन जाता था, अगर दूसरा आर्ट बनाना हो तो पहले वाले आर्ट को मतलब हाँ, ख़राब करना पड़ता था, हटाना पड़ता था, फिर उसके बाद दूसरा आर्ट वहाँ पर बना सकते थे। तो ऐसी ऐसी सिचुएशन आ जाती थी जिसके कारण मैं मतलब जो बड़े बड़े आर्ट वर्क्स हैं वो मैं नहीं बना पा रहा था। पर यहाँ पर अब बहुत सारी जगह है जहाँ पर हम मतलब बना सकते हैं और बहुत अच्छे अच्छे आर्ट वर्क्स आप आपको देखने को मिलेंगे जब ये कंप्लीट हो जाएगा। Then इसके बाद हॉल है, मतलब जो आर्ट रूम है वो है। Then इसके बाद एक रूम बनाए बना है, ये है हमारा रूम। Then उसके बाद है हमारा किचन। Then यहाँ पर है, यहाँ पर एक गैलरी है, हाँ छोटी सी। Then यहाँ है टॉयलेट वगैरह है और फिर यहाँ से ये एग्जिट गेट। तो गाइस ऐसा बना हुआ है। मतलब पहले मैं सोच रहा, मतलब पहले इरादा था कि सिर्फ आर्ट रूम ही बनाया जाए, बाकी उसके बाद मतलब पापा मम्मी ने फिर बोले कि एक बार बन रहा है आ, तो आ, मतलब पूरी अच्छे तरीके से और बन जाए और रूम भी बन जाए, तो साथ में फिर रूम भी बनाना पड़ा और छोटा छोटा सा किचन वगैरह भी बनवा बनाना। गाइस ऊपर से छत से मतलब बहुत अच्छा व्यू आता है, क्योंकि मतलब ये सबसे टॉप एरिया है पहाड़ का, पहाड़ के इलाके में हम लोग हैं तो ये सबसे टॉप एरिया है। तो मतलब जब छत से देखते हैं तो बहुत बहुत दूर का दिखता है। बाकी अभी कोई भी मतलब अभी सीढ़ियाँ वगैरह भी नहीं बना है, इसलिए ऊपर मैं अभी नहीं ले जा पा रहा हूँ। मतलब उस समय मतलब अभी लोहे के वगैरह मतलब सीढ़ियाँ वगैरह बनना है, फिर उसके बाद ऊपर जा सकते हैं। गाइस ज़्यादा नहीं, एक डेढ़ महीना और है जब हमारा आर्ट स्टूडियो पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा फाइनली। देन यहाँ पर हम वीडियोस बनाने स्टार्ट करेंगे और वो वीडियोस आप लोगों के पास जाएगी। और गाइस एक बात जान के आप लोगों को बहुत ज़्यादा खुशी होगी, आज जो बहुत पहले के सब्सक्राइबर हैं वो जानते होंगे कि ठीक एक साल पहले पहले एक साल पहले की बात है जब मेरे ओनली तीन हज़ार सब्सक्राइबर थे। हाँ गाइस ओनली तीन हज़ार सब्सक्राइबर थे। जनवरी फरवरी में तीन साल सब्सक्राइबर थे और मैं 2019 से लगा हूँ, 2019, 20, 21, 22 और 23, तेईस दो, दो हज़ार तेईस फरवरी में ओनली मेरे थ्री थाउजेंड सब्सक्राइबर थे। और ठीक एक साल बाद one crore twenty lakh subscriber gain हुए। और वो गेन कैसे हुए, आ, मतलब क्या चीज़ था, मैं कहाँ गया था और किसकी कृपा मिली। तो गाइस मतलब मैंने कभी सोचा नहीं था कि आ, मतलब कभी YouTube की इन, Income से इतना कुछ हो पाएगा। मतलब YouTube के पहले तो कोई Income वगैरह कुछ नहीं था, ओनली इंस्टाग्राम था, ऑर्डर्स वगैरह मिलते थे तो ऐसे काम चलता था। बाकी फिर <laughs> YouTube YouTube में ग्रोथ हुई और ठीक एक साल में इतना सारा अचीवमेंट जो भी हुआ बहुत बहुत भगवान की कृपा से हुआ। तो गाइस इस पे भी मैं वीडियोस बहुत जल्दी लाऊंगा। और गाइस अगर आपको वो वाली वीडियोस देखनी है तो कमेंट ज़रूर करना कि हम बताएं कि एक साल में कैसे हो पाए। कमेंट ज़रूर करना, फिर मैं जल्दी कोशिश करूंगा कि वो वीडियो जल्दी आए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो जल्दी से जाओ कमेंट करो जिनको जिनको जानना है। और गाइस आप लोगों को बहुत बहुत सारा thank you, thank you so much मुझे इतना सारा सपोर्ट करने के लिए। और गाइस आगे भी आप जुड़े रहें, अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेगी आप लोगों के लिए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.